Hello everyone, welcome back to our channel GDC eTutor. ये वीडियो डी फार्मेसी के जो BTEUP के स्टूडेंट हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि board of technical education Uttar Pradesh का हाल ही में रिजल्ट आया था। रिजल्ट को लेकर के आपका रीवैल्यूएशन का फॉर्म फिलिंग भी हुआ था, फॉर्म फिलिंग का करेक्शन भी हुआ था और फॉर्म फिलिंग के दौरान आपकी फीस बढ़ा करके ले ली गई थी बोर्ड के द्वारा, जिसका बच्चों ने विरोध किया था। बच्चों ने फीस कम करने की डिमांड की थी और रिवैल्यूएशन फॉर्म के डेट चेंज करने की बात की थी। तो वो आपका पास्ट में ही आपका उन्होंने नोटिस निकाला था कि जो पाँच सौ रुपये फीस थी वो अब ढाई सौ रुपये कर दी गई है। और इसी के रिगार्डिंग एक और नोटिस आ चुकी है कि जो जिन्होंने पाँच पाँच सौ रुपये फीस पे कर दी थी उनका ढाई ढाई सौ रुपये जो रिफंड है वो कैसे आना है, क्या क्या प्रोसेस करनी पड़ेगी, उसी की बात इस वीडियो में करेंगे। तो अगर आपने भी डी फार्मेसी का आपका रिवैल्यूएशन फॉर्म भरा था, BTEUP के स्टूडेंट हैं, आपके जानने वाले हैं, उन तक ये वीडियो शेयर कर दीजिएगा। इसमें हम स्टेप बाय स्टेप आपको सब कुछ बताएंगे कि कैसे आपको रिफंड लेना है और आपका जो पैसा है वो कैसे आएगा। ठीक है, तो लास्ट तक आपको जरूर बने रहना है। अगर हम बात करते हैं कि भाई ये नोटिस क्या आया है, तो देखिए ये नोटिस आपका विशेष महत्वपूर्ण और विशेष ध्यान आकर्षण ईमेल के द्वारा नोटिस आई है, साइट पे नहीं है। हर कॉलेज के प्रिंसिपल जो है वो डायरेक्टर जो है उन तक ये आपका मैसेज और ये सर्कुलर आया हुआ है। इसमें क्या लिखा गया है, विषय क्या है, ध्यान से देख लीजिएगा। परिषद द्वारा आयोजित सम सेमेस्टर वार्षिक परीक्षा back paper, special back paper जो जून 2024 में हुआ था, उसका जो रिवैल्यूएशन यानी पुनर्मूल्यांकन हुआ था, उसकी फीस वापस किए जाने के संबंध में ध्यान देना, फीस को वापस किए जाने के रिलेटेड ये आपकी नोटिस होने वाली है। इसमें क्या बताया गया है, उपर्युक्त विषय से अवगत होना चाहिए कि परिषद कार्यालय के पत्रांक संख्या इतना दिनांक 9/10 द्वारा महानिदेशक प्राविधिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश की अध्यक्षता में बैठक जो हुई थी, उसमें छात्र हित को देखते हुए जो छात्र छात्राएं पांच सौ रुपए का पर सब्जेक्ट फीस पे किए थे ना, हर सब्जेक्ट में पांच सौ रुपया पर सब्जेक्ट लगा था, उनका भुगतान ढाई सौ रुपया कर दिया गया था। मतलब पांच सौ रुपया फीस घटा करके ढाई सौ रुपया पर पेपर कर दिया गया था। तो बहुत से बच्चे क्या किए थे, पांच पांच सौ रुपये पेमेंट कर दिए थे, क्योंकि ये काफी दिन तक चला था तो पांच पांच सौ रुपये पेमेंट हो गया था। अब ढाई ढाई सौ रुपये जो फीस कम हुई थी वो ढाई ढाई सौ इन्होंने बोला था उस टाइम कि आपका रिफंड होगा आपके बैंक अकाउंट में। तो उसी के रिगार्डिंग है कि जो ढाई सौ रुपये वो हो चुका था फीस, उसी को वापस किए जाने के रिगार्डिंग ये नोटिस है। कैसे वापस होगी ध्यान दीजिएगा, आपको रिफंड की जाने वाली जो धनराशि है वो खाते में आएगी, खाते में आएगी, खाते में आपको खाता संख्या देना है, आईएफएससी कोड देना है, ये सब आपको कहां पे भरना है, BTEUP के ऑफिशियल साइट पे जाना है, वहां पे रिजल्ट वाले लिंक पे क्लिक करके अपडेट बैंक अकाउंट डिटेल ये करना है। अभी मैं करके दिखाऊंगा अभी। और ये डेट कब से कब है ध्यान देना, आपको जिनको भी रिफंड करना है उनको रिफंड करने के लिए आपका अकाउंट नंबर, जी हाँ अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड, ये सारी चीजें आपको फिलअप करनी है। और डेट क्या है, डेट है आपका तेरह तेरह नवंबर 2024 से लेकर के 19 2024, जी हाँ ध्यान देना 19 नवंबर 2024, छह दिन का समय है, छह दिन का समय है। अपने सभी दोस्तों को ये वीडियो शेयर कर दीजिएगा। अगर इन छह दिनों में उन्होंने अपना बैंक अकाउंट वगैरह नहीं दिया तो फिर दिक्कत हो जाएगी। इससे अच्छा भैया पैसा आपका है, मेहनत की कमाई है, उसको तुरंत रिफंड करा लीजिए बोर्ड के द्वारा। तेरह से उन्नीस के बीच में ये आपका अपडेट कर सकते हो बैंक अकाउंट नंबर, और 19 तारीख को रात के 12 बजे आपस ऑटोमेटिकली ये बंद हो जाएगा। तो आपको वेट बिल्कुल भी नहीं करना है। तेरह से उन्नीस के बीच में आपको यहाँ पे जिन्होंने पाँच पाँच सौ भरा है वो ढाई ढाई सौ रुपये अपना रिटर्न ले सकते हैं। भैया जी अब आप बात करते हैं कि कैसे आपको अपडेट करना है खाता संख्या। एक बार चलो ऑफिशियल साइट पे दिखा देते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। ऑफिशियल साइट क्या है, B T U P dot A C dot in. खोलोगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। कहाँ जाना है भैया, रिजल्ट वाले सेक्शन पे जाना है। रिजल्ट वाले सेक्शन जाओगे तो ऐसे कुछ खुलेगा। एडवांस में क्लिक करके यहाँ पे प्रोसीड टू रिजल्ट यहाँ पे क्लिक कर देना तो ये खुल जाएगा। अब यहाँ पे देखो क्या होता है, फिल रिवोल्यूशन फॉर्म, इस वाले पे क्लिक कर देना, नीचे वाले। तो यहाँ पे आ गया ना, ध्यान देना, ध्यान देना बच्चे लोग, update bank detail for revaluation refund fees, update bank detail कब से कब, तेरह ग्यारह से लेकर के उन्नीस ग्यारह तक आपको कर लेना है। बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसीलिए बार बार मैं हाईलाइट कर रहा हूं, सभी तक ये वीडियो शेयर कर देना। इस पे क्लिक करोगे बेटा जी ना तो सिंपली आपका एनरोलमेंट नंबर मांगेगा जो सोलह अंक का था, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ मांगेगा। क्या क्या, enrolment number, date of birth और मोबाइल नंबर। इसको करके लॉगिन करोगे तो लॉगिन करने के बाद आपका अकाउंट नंबर, ध्यान दीजिएगा, अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड है ना, और bank account holder name, holder name रहेगा और जो भी डिटेल रहेगी फटाफट भर के सबमिट कर दीजिए, सेव कर दीजिए और एक बार देख भी लीजिएगा। यही प्रोसेस है, कैसे कैसे आना है बता दिया हमने। सबसे पहले आपको सिंपली यहाँ पे देख सकते हो ना, हाँ यहाँ पे जाओगे ना तो सिंपली ये देखो जो आपका रिजल्ट वाला सेक्शन था उसी में फिल रिवोल्यूशन में यहाँ पे कर देगो तो सिंपली ये आ जाएगा। बाकी जो भी आपके स्टूडेंट, जो भी दोस्त आप इस रिवोल्यूशन फॉर्म भरे थे उनका फीस पेमेंट नहीं हो पाया था, फीस पेमेंट हुआ था तो ज्यादा हो गया था, उनके लिए नोटिस है, उन तक शेयर कर दीजिएगा। बीटीयूपी के सभी दोस्तों के लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट था। और भी जितने भी आपके डाउट हैं अदर चीजों से रिलेटेड आपको हमारे इस चैनल पे मिलेंगे। चैनल पे बने हुए प्लेलिस्ट को भी विजिट कीजिएगा। आई होप वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। थैंक यू सो मच. अपना और अपनों का ख्याल रखें, सभी तक वीडियो शेयर करें। Have a good day, all the very best.